Hello guys, welcome to my YouTube channel Pankaj technical concepts. दोस्तों, मैं हूँ इंजीनियर Pankaj और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Pankaj technical concepts. दोस्तों, आज का हमारा एक यूनिक टॉपिक है जिसमें हम देखेंगे बेसिक Electrical और Electronics में जो शॉर्ट फॉर्म और लॉन्ग फॉर्म यूज़ होते हैं उनके बारे में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरुआत करते हैं बिना वक्त गवाए। So let us start. दोस्तों, हमारा सबसे पहले आता है alternating current means AC. तो AC का फुल फॉर्म होता है अल्टरनेटिंग करंट। एक ऐसा करंट जिसका फ्रीक्वेंसी फ्लक्चुएट होता है या वेरी होता है उसको बोलते हैं हम अल्टरनेटिंग करंट। जैसा कि हमारे घर का सिंगल फेज सप्लाई और इंडस्ट्री में जो रहता है वो थ्री फेज सप्लाई। उसके बाद आता है DC. तो DC का मतलब होता है डायरेक्ट करंट। दोस्तों, बैटरी में जो करंट स्टोर होता है वो रहता है डायरेक्ट करंट। उसके बाद आता है हमारा यूपीएस। तो यूपीएस का मतलब होता है अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, मतलब पावर सप्लाई को इंटरप्ट नहीं होने देने वाला डिवाइस। उसके बाद आता है हमारा S M P S. S M P S का फुल फॉर्म होता है स्विच मोड पावर सप्लाई। दोस्तों, इसके बारे में मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया है, अगर आपने वो मेरा SMPS वाला वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। उस वीडियो में आपको इसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद आता है हमारा डीजी। डीजी मतलब डीजल जनरेटर। तो ये डीजी जो रहता है मतलब डीजल जनरेटर, ये diesel as a fuel use करके एनर्जी जनरेट करता है, मतलब पावर जनरेट करता है। उसके बाद आता है हमारा सिटी। तो सिटी का मतलब होता है करंट ट्रांसफार्मर। ये जो रहता है दोस्तों, ये करंट नापने के लिए वो केबल्स में लगाया जाता है। उसके बाद आता है हमारा पीटी। तो पीटी जो रहता है उसका मतलब होता है पोटेंशियल ट्रांसफार्मर, ये वोल्टेज नापने का काम करता है। उसके बाद आता है ट्रांसफार्मर। दोस्तों, ट्रांसफार्मर को शॉर्ट में ऐसे लिखा जाता है और ट्रांसफार्मर को और एक शॉर्ट फॉर्म है उस, उसको ऐसे लिखा जाता है एक्स एफ एम आर, मतलब इसका भी मतलब ट्रांसफार्मर ही होता है। और ट्रांसफार्मर का काम रहता है वोल्टेज कम करना या फिर वोल्टेज बढ़ाना एज पर रिक्वायरमेंट। उसके बाद आता है हमारा वीएफडी। तो दोस्तों, वीएफडी का मतलब होता है वेरिएबल फ्रिक्वेंसी ड्राइव्स, मतलब ऐसे ड्राइव जो फ्रिक्वेंसी वेरी करते हैं। उसके बाद आता है हमारा केसीएल। तो केसीएल का मतलब होता है किरचॉफ्स करंट लॉ। उसके बाद आता है हमारा केवीएल। केवीएल का मतलब होता है किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। उसके बाद आता है हमारा इधर सीबी। तो दोस्तों, सीबी का मतलब होता है सर्किट ब्रेकर, मतलब सर्किट को ब्रेक करने वाला डिवाइस। उसके बाद आता है सीकेटी मतलब सर्किट। दोस्तों, सर्किट जो रहता है सर्किट को शॉर्ट में सीकेटी ऐसा लिखा जाता है। उसके बाद आता है हमारा MCB. तो MCB जो रहता है वो उसका फुल फॉर्म होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ये ज़्यादातर घरों में यूज़ किया जाता है और इंडस्ट्री में भी यूज़ किया जाता है। ये एक सेफ्टी डिवाइस है, मतलब ये ओवरलोड पे भी काम करता है और शॉर्ट सर्किट पे भी काम करता है। और उसके बाद आता है MCCB। इसका मतलब होता है मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर। दोस्तों ये जो MCCB रहता है ये ज़्यादातर इंडस्ट्री में ही यूज़ किया जाता है। उसके बाद आता है हमारा RCCB। तो RCCB का मतलब होता है रेसिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर। मतलब जो रेसिडुअल करंट है उस पर ऑपरेट होने वाला ये एक सर्किट ब्रेकर है। जो भी रेसिडुअल करंट रहता है उसको कैचअप करता है। और मत ये जो रहता है दोस्तों इसको सेफ्टी पर्पस के लिए लगाया जाता है घरों में। उसके बाद आता है हमारा RCD। तो RCD का मतलब होता है रेसिडुअल करंट डिवाइस। तो RCD ये जो है ये भी RCCB ही है, लेकिन RCCB का दूसरा नाम RCD है। तो इसको बोलते हैं रेसिडुअल करंट डिवाइस। उसके बाद आता है हमारा MPCB। तो MPCB का वो मतलब होता है मोटर प्रोटेक्शन सर्किट ब्रेकर। मतलब एक ऐसा सर्किट ब्रेकर रहता है जो मोटर को प्रोटेक्ट करता है। मतलब मोटर को प्रोटेक्ट कैसे करता है? Overload protection, short circuit protection, और वोल्टेज अगर कम ज़्यादा हुए तब भी ये ऑपरेट होता है। ये बहुत सेंसिटिव रहता है, इसलिए मोटर को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं। उसके बाद आता है हमारा ELCB। तो दोस्तों ELCB का मतलब होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। दोस्तों ये ELCB safety purpose के लिए लगाया जाता है घरों में, और इसका मतलब होता है earth leakage circuit breaker. ACB, ACB जो रहता है ये भी एक प्रोटेक्शन डिवाइस है, एयर सर्किट ब्रेकर, लेकिन ये एयर पे ऑपरेट होने वाला सर्किट ब्रेकर है। और ये जो है ये circuit breaker high voltage high current rating के हाई वोल्टेज के लिए लगाया जाता है। और VCB जो रहता है, VCB का मतलब होता है वैक्यूम सर्किट ब्रेकर। ओ तो ये जो है ये वैक्यूम पे ऑपरेट होने वाला सर्किट ब्रेकर है और ये भी हाई वोल्टेज में यूज़ किया जाता है। उसके बाद आता है हमारा OCB। ये भी हमारा हाई वोल्टेज एप्लीकेशन के लिए ही है, ऑयल सर्किट ब्रेकर। उसके बाद आता है हमारा OFC। OFC ये एक ऑप्टिकल ऑप्टिकल फाइबर केबल है। उसके बाद आता है हमारा PLC। PLC का मतलब होता है प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर। तो दोस्तों ये जो रहता है PLC, ये एक प्रोग्राम पे काम करता है और पूरे सर्किट को एज अ प्रोग्राम की मदद से पूरे सर्किट को ऑपरेट करता है। और उसके बाद आता है हमारा पावर फैक्टर, इसको शॉर्ट में ऐसे लिखते हैं PF। तो दोस्तों आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए। और आप अगर अभी तक मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर आने वाले नए वीडियोस को आप देख सकें। Thanks for watching.